नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, बिहार BEd एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट कल देर रात 9 बजे तक भी प्रकाशन नहीं हुआ, तो इसके संबंध में आज अपडेट आया है कि आज जो है इसका प्रकाशन होगा। दोस्तों, Counseling process के बारे में और चॉइस फिलिंग के बारे में हम पीछे वाले वीडियो में बता चुके हैं। इस वीडियो में भी हम आपको चर्चा कर देंगे, साथ ही साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो भी हम आपको एक नज़र में बता देंगे। दोस्तों, सभी डॉक्यूमेंट्स को अभी से तैयार कर लीजिएगा तो काउंसलिंग के टाइम में कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो है दैनिक भास्कर का न्यूज़ है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि बिहार BEd प्रवेश परीक्षा का रिजल्ट जो है आज जारी होगा, जो कि कल रात 9 बजे तक भी जारी नहीं किया गया। साथ ही साथ 3 अक्टूबर से जो है 23 अक्टूबर तक काउंसलिंग चलेगी और यहाँ पर आप सभी को सबसे पहले चॉइस फिलिंग करना होगा। यदि आपका रिजल्ट आ जाता है तो चॉइस फिलिंग करना होगा, कॉलेज को चॉइस करना होगा। उसके बाद आप सभी को काउंसलिंग अलॉटमेंट लेटर दिया जाएगा, जिसके थ्रू आपका नामांकन होगा। दोस्तों, डॉक्यूमेंट से संबंधित जानकारी या चॉइस फिलिंग या फिर काउंसलिंग से संबंधित जानकारी के लिए आपको किसी भी गूगल ब्राउज़र में आना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है kosistudy.com। इसके बाद नीचे आइएगा तो यहाँ पर आप सभी को एक अपडेट मिलेगा, Bihar CET BEd result 2020 release. यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से जो है आर्टिकल सामने आएगा। यहाँ पर आप सभी को सभी जानकारी मिल जाएगी, जो भी यहाँ पर जानकारी यहाँ पर अपडेट की जाती है। यहाँ पर देखिए, पहला जान लीजिए कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेगा, वो आपको एक नज़र में यहाँ पर जान लेना है। CET BEd 2020 admit card, उसके बाद जो काउंसलिंग जो होने जा रही है इसके लिए जो आप चॉइस फिलिंग करेंगे तो इसका रिसीविंग, साथ ही साथ काउंसलिंग अलॉटमेंट लेटर दिया जाएगा, जो कि आपका एडमिशन के समय काम आएगा। तो ये दोनों जो है आप सभी को डाउनलोड करना होगा। मैट्रिक इंटर का और ग्रेजुएशन का marksheet, admit card, provisional certificate, ये तीन चीज़ आपके पास होनी चाहिए। अगर आप अदर यूनिवर्सिटी से हैं तो आप सभी को ओरिजिनल जो है CLC TC तो लगेगा ही, लेकिन उसके साथ साथ माइग्रेशन भी लगेगा। अगर मान लीजिए आप यूनिवर्सिटी चेंज नहीं कर रहे हैं तो आपको माइग्रेशन नहीं लगेगा। उसके बाद जो है पोस्ट ग्रेजुएट का मार्कशीट, प्रोविजनल सर्टिफिकेट या डिग्री रजिस्ट्रेशन आपको लगेगा। सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो आपके लिए caste certificate, residential certificate, income certificate, जो आपका करेंट होना चाहिए, जो 6 मंथ के अंदर बना हुआ है। उसके बाद अपने कैटेगरी के हिसाब से जो छूट आपको लेना है उस हिसाब से जो है कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए। इसके बाद जो है नॉन जुडिशियल स्टाम्प जो 100 रुपये का आता है, इसके संबंध में आपको कॉलेज से अपडेट मिल जाएगा कि आप सभी को कैसे इसको भरना है, कैसे आप सभी को ये स्टाम्प लगेगा। अगर प्राइवेट कॉलेज आपको अलॉट होता है तो प्रथम वर्ष आप सभी को 75,000 रुपया पे करना होगा। अगर वहीं गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो जाए तो 11,500 से 12,500 रुपया के आसपास आप सभी को एक साल का लगेगा।
इसके बाद जो है आप सभी आंसर की तो डाउनलोड कर ही चुके होंगे और 3 अक्टूबर से आप सभी का चॉइस फिलिंग शुरू हो जाएगा। आप सभी कॉलेज को चॉइस करेंगे, उसके बाद आपके मनपसंद का कॉलेज अलॉट होगा। आप ध्यान रखिएगा कि जब भी आप कॉलेज चॉइस करेंगे तो आप अपने रैंकिंग के हिसाब से ही कॉलेज को चॉइस कीजिएगा। ऐसा नहीं कि आपका रैंक बहुत ज़्यादा है और हाईएस्ट कॉलेज को चॉइस कर देंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। कम से कम आप सभी को 10 कॉलेज ज़रूर चॉइस करना है। अधिकतम आप जितना भी कर सके, न्यूनतम भी आप जितना चाहे उतना कर सकते हैं, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज को चॉइस करें। इसके बाद अगर आपको जो है रिजल्ट डाउनलोड करना है तो अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, यहाँ से जो है आप डाउनलोड कर पाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट आपको यहाँ से मिल जाएगी। तो आगे की वीडियो में हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। यदि आपके पास कोई भी क्वेरीज है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, उसका रिप्लाई हम आगे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर देंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।